हलो गाइज आप साब का स्वाकत है हमारे यूटूब चैनल नेचर एंड अनिमल लवर में तो गाइज अभी आप हमारे इस वीडियो के सामने देख सकते हो कि मैंने दो बरश लिये पेंट वाले तो वह एकदम हाड हो चुके है आप ही अब कुछ देख रहा होगा तो है हिzes पूरा है तो इस वीडियो में हम आपको जेएं किस तरह आप इन प्राण प्रस को कैसे आप पर ए सकते हो मतलग है तो कैसे सॉफ्ट कर सकते हो वह इस वीडियो में हम पूरा बताएंगे तूंग चलिए आजका वीडिया में तो वाई इसके लिए मैंने मार्केटर गया तो लोकल शॉप से मैं यह लेका है पेंट सॉलवेट और इसका जो MLA वो 400 ml का है और यह मुझे 40 प्रे का पड़ा है और इसका जो प्रिंटर रूपिस का इसका MRP है तो आप इसको कोई भी आपनी यह ले सकते हो जो पेंट का समान भी तो आपको इजली अवेयले मिल सकता है इसको ताज पीन का तेल भी बोलते हैं और प्रिंट में भी जे जो होता है तो इसली आपको अवेयलेवल में होगा तो यह लिए है और इसको हमने एक कटोरे में डालना है आपको भी बतन लिसकते हो चाहिए कुछ टील का हो चाहिए कुछ भी तो मैंने एक प्लास्टिक का मेरे पास जार पड़ा था तो उसको मैंने ऊपर से काट लिया है तो अभी इसका हम मतलग उतर ही डालेंगे कि जितने म तो ब्रश है वो इसमें लग सके हैं तो अभी हम अपने ब्रश को इसमें रख लेंगे तो और अब हमने जो तारपीन का तेल लिया था उसको हम उपन कर लेते हैं और इसमें हम डालेंगे इसको भी हम इसके बीच में रखेंगे तो मेरा तो सारी लग चुका है यह चार से मिलका लेका है था मैं अभी जो दूसरे ब्रश रह गया चोटे उसको भी हम बीच में रख देंगे और इसको इसे हलाएंगे और अभी इसको इसके अंदरी बीच में रहने दो अभी थोड़ा वेट करेंगे तो वीडियो को थोड़ा स्किप कर लेते हैं तो गाइस अभी हमने लास्ट में अपने ब्रश को ऐसे तेल में डुपा के रखा था तो पूरी राज ऐसी रहे मैंने नाइट में चेक कर रहा था कि मतलब भी सॉफ्ट कुछ फ़र्क पड़ा है कि नहीं लेकिन कल तक नहीं मतलब इस बाल जे बड़ा ब्रश इसमें को ज् कि आइम जई अज तेल में रहे मैं इसको लगवा दो तीन बार असे मतलब इसको फूरा डिप कर गख दिया था बीच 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 में इसको लाता गया था कि जो इसको जो पूरी तरह इसको ब्रशे था को अब हम देखतें के पूरा सॉट हुआ है या नहीं तो इसके लिए कि अभी जैसे तेले के और पेंट भी लगा हुआ है तो अब हमारी जो हाथ है वो गंदे हो सकते ज्यादा तो मैं आपको रेक्मेंट करूँ हूं कि आप जा तो कोई गलव दूस कर सकते हो और जा फिर आप एक लिफाफ ले सकते हो पॉलिसिंग कोई भी इसको अपने हाथ पे लगा लें ऐसे मैंने अपने हाथ पे चड़ा लिया है और अभी हम जो भी ब्रश है इसको एक एक कटके अभी जे तो फटा पड़ा है कि अब यह एक एक ब्रश निकालेंगे और इसको अच्छे से दबाएंगे और इसको ऐसे मसलेंगे तांके जो भी एक्स्टर तेल है जाब कोई पेंट रहे चुक है इसके अंदर वह ऐसे निकल सके अभी एक ब्रश हमने हो चुका है तो अभी दूसर लेंगे कि कभी हमने जो तेल है वो निकाल लिया है तो अभी जे कुछ छोटे प्रसस थे मेरे इसको भी हम ऐसे कर लेंगे कि कि अधार है तो कि अधार अधार है यह जे तो घूब चुका है तो गाइज अभी हमारे पास जो बरस थे वो मैंने आपको पहले बता रहे कि पूरे हाड थे तो अभी आप देख सकते हो जो बरस हमारे वो पूरी तरह सॉफ्ट हो चुके है तो देख सकते हो कि अभी हम इसको दुबारा से जूज कर सकते हैं और यह पेंट करने के लिए एकदम सही बन चुके हैं तो अमीद है कि आपको हमारी वीडियो अच्छे लगए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करें और अगर आपके कई वार हो सकता है कि आपका जो ब्रश जहां तक तो यह तेल में पड़ा हुआ था तो यह पूरा सॉफ्ट हो चुका है लेकि जो यह वाला है तो अभी भी यह हाड है पूरा तो अभी इसको हम ज्यादा टाइम के लिए और रखेंगे को अंदर और एक दो दिन में पूरा सॉफ्ट हो जाएगा तो अपने दोस्त पर हम कलर करेंगे आपना कोई भी ट्राइंग करेंगे छोटा मोटा है थैंक्यू अग्यू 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 झाल